दोस्तों मार्केट में Microwave की फिटिंग के लिए आपको माइक्रोवेव स्टैंड मिल जाएंगे। आप अमेजन पे सर्च करेंगे, फ्लिपकार्ट पे सर्च करेंगे, किसी और वेबसाइट से। उसकी अराउंड कॉस्ट आपको अच्छी क्वालिटी का चाहिए तो आठ सौ हज़ार रुपये तक जाएगा, नहीं तो मिनिमम पाँच सौ रुपये तक आपको कोई भी स्टैंड मिल जाएगा। प्रोक्योर करेंगे, आपके घर पहुंच जाएगा, आपको खुद इंस्टॉल करना होगा। ये तो है सिंपल तरीका, मार्केट में भी मिल जाएगा। लेकिन बहुत सस्ते में माइक्रो स्टैंड कैसे लगाएं, और आपका माइक्रो स्टैंड बड़ा है, हो सकता है जो आप खरीद रहे हैं उसके ऊपर फिट ना आए, उसके लिए आप कस्टमाइज माइक्रो स्टैंड कैसे लगाएं, सिंपल स्टेप्स में खुद से वो स्टैंड बनवा के कैसे उसको इंस्टॉल किया, कैसे मैं मैंने माइक्रोवेव को फिट किया, वो सारा इसमें प्रोसेस में दिखाने वाला हूं डिटेल से कि मैंने अपने माइक्रो स्टैंड को कैसे लगाया, क्या-क्या मेरे को टूल्स की जरूरत पड़ी, कितना मेरा टोटल खर्चा आया। बहुत सिंपल सा है, मैं बता दूं, सिर्फ दो सौ रुपए में मेरा ये माइक्रो स्टैंड लग गया है। यानी कि मार्केट से खरीदने जाता, मेरा 25 केजी का माइक्रोवेव है, काफ़ी ज़्यादा हैवी भी है, उसके लिए मुझे बड़ा स्टैंड मार्केट से नहीं मिल पा रहा था, तो मैंने कस्टमाइज करवा के एंगल बनवा के मैंने बनवाया। मैं आपको दिखा देता हूं आगे इस वीडियो में कि मेरे को किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ी। बहुत सिंपल तरीके से मैंने इसको अपनी दीवार में लगा दिया है। आप लोग भी इस तरह का स्टैंड बनवा के लगवा सकते हैं। मार्केट से 500, 1000, 1500 रुपए तक की स्टैंड खरीदने की जरूरत नहीं है। और उनमें आपको दिक्कत भी आती है कि मेरे माइक्रोवेव के हिसाब से है कि नहीं। छोटे माइक्रोवेव हैं तो उनके लिए इजीली स्टैंड मिल जाता है। जो थोड़े से भी बड़े माइक्रोवेव्स होते हैं 20 लीटर से अबो, उनके लिए मार्केट में माइक्रोवेव स्टैंड मिलना बहुत मुश्किल रहता है। तो ये ईजी टू इंस्टॉल है और मैंने घर में खुद से लगाया है। इसको देखें कैसा आपको लगा, इंस्टॉलेशन वीडियो पूरा मैं दिखा रहा हूं। कोई किसी तरह का डाउट हो, कोई किसी तरह की, तो मेरे को कमेंट करके बताएं। वीडियो कैसी लगी प्लीज जरूर बताना लास्ट में।
सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे ये हमारा माइक्रोवेव है, किस किस इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ने वाली है। कार्डबोर्ड का, लकड़ी का एक टुकड़ा हमने काट लिया है जो जिस पे हमें माइक्रोवेव रखना है स्टैंड के ऊपर। ये हमारे एल शेप एंगल है, दो एंगल मैंने बनवाए हैं। जैसा कि मेरी माइक्रोवेव की लेंथ है उसी हिसाब से मैंने लेंथ के हिसाब से ये एंगल बनवाए हैं खुद से और इनको वेल्ड कर लिया है एल शेप में। दो एंगल के पीस लेके उनको कटवा के और वेल्ड कर लिया। ये चार फास्टनर्स हैं, चार बोल्ट हैं जो लकड़ी को इसमें टाइट करने के लिए एंगल में। ड्रिल मशीन है मेरी, ड्रिल बिट है और पेन है। ये सब की मुझे रिक्वायरमेंट थी, ये सब मैंने रेडी कर लिया है। एंगल मैंने माइक्रोवेव की लेंथ के हिसाब से किए हैं और जो लकड़ी का टुकड़ा काटा है मैंने वो दो एंगल की चौड़ाई कितनी उस हिसाब से किया है। एंगल में मैंने ड्रिल करवा लिए हैं थोड़े डिस्टेंस पे, काफ़ी ज़्यादा पे आगे और पीछे, ताकि बोल्टिंग हो सके। ये मैंने जगह फिक्स कर ली कि मुझे यहाँ पे माइक्रोवेव को लगाना है। फ्रिज के ऊपर मेरी फ्री स्पेस था, यहाँ मेरा सूटेबल रहेगा, अच्छे से लग जाएगा। ये भी मैंने आइडेंटिफाई कर लिया है। ड्रिल बिट कोई भी जो भी आपका फास्टनर है वो साइज़ आप देख सकते हैं, या फिर मतलब नॉर्मली छः से आठ के बीच आपने, मैंने कार्डबोर्ड पे मार्किंग कर ली। यहाँ या मैंने कार्डबोर्ड पर ड्रिल करने हैं, दीवार पे भी मैं इसी हिसाब से मार्किंग कर लूँगा कहाँ मैंने ड्रिल करने हैं, कितना ड्रिल करना है वो भी मैंने आइडेंटिफाई कर लूँगा। सबसे पहले मैंने कार्डबोर्ड को रेडी कर लिया, चार ड्रिल करके मैंने चारों में ये बोल्टिंग करके देख ली कि हाँ ड्रिल मेरा सही साइज़ का हो गया है, बोल्टिंग हो जाएगी, क्योंकि इसी कार्डबोर्ड के ऊपर मेरा माइक्रोवेव रखा जाना है। इस कार्डबोर्ड को मैंने प्रिपेयर कर लिया, सेट करके भी इनिशियली देख लिया कि दोनों एंगल के बीच में कैसे आ रहा है।
ये ओके होने के बाद में इसको निकाल के भी रख देंगे, क्योंकि अपना जो स्टार्टिंग स्टेज है वो है एंगल का लगना दीवार में। अब सबसे पहले मार्किंग कर ली है, जो चार मार्किंग आपको दिख रही है मैंने दीवार पे, एंगल को दीवार पे लगा के पेन से मार्किंग कर लिया, मार्कर स्केच से आप मार्क कर लें कहाँ मुझे ड्रिल करना है। अब ड्रिल बिट से मुझे वहाँ पे ड्रिल करना है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो चीज़ है कि कितना ड्रिल करना है, कितना डीप करना है, वो डिपेंड करता है आपके फास्टनर के ऊपर। फास्टनर जो है ये जो आप देख रहे हो स्पेशल टाइप के एक तरीके grouting bolt बोल सकते हैं, उस तरह का अरेंजमेंट होता है। फास्टनर के बारे में मैं अलग से सेपरेट भी बता दूंगा, फास्टनर और नॉर्मल बोल्ट में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि जहाँ हैवी लोड आपको चाहिए वहाँ फास्टनर यूज़ करते हैं, नॉर्मल कील बोल्ट को आप यूज़ नहीं कर सकते, तो उतना ज़्यादा होल्ड नहीं कर पाता, ग्रिप नहीं कर पाता। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि फास्टनर की कितनी लेंथ है उसके हिसाब से ड्रिल बिट के साथ में उसको लगा के पैरेलली मार्कर से मार्किंग कर लेंगे कि कितनी लेंथ तक हमें ड्रिल करना है। ये मार्किंग देख रहे हो आप, मैंने मार्क कर लिया इसको ड्रिल बिट को कि इतने से ज़्यादा मुझे डीप मार्क drilling नहीं करनी है। ये मार्किंग करने के बाद मैं चारों ड्रिल को कर लूँगा। चार ड्रिल होने के बाद एंगल को मैं उस ड्रिल लगाऊंगा और ये grouting bolt को उसमें टाइट कर दूंगा, हाथ से मैनुअली टाइट करेंगे सबसे पहले। फिर उसके बाद में जो है इसके हेड को निकाल लेते हैं। सबसे पहले ड्रिल हो गए ग्राउट, ये जो मेरे फास्टनर्स है इसको मैंने इंसर्ट किया चारों को। फिर इसका जो ऊपर का हेड है जिससे हम टाइट करते हैं उसको बाहर निकाल लिया, एंगल को लगाया और फिर ये जो मैंने हेड है ये मैंने हेड को वापस से टाइट करना स्टार्ट कर दिया। जैसे ही मैं अपना grouting bolt को जो ये फास्टनर्स हैं उनको टाइट करना स्टार्ट करूँगा, जितना टाइट करूँगा अंदर की तरफ इसमें मैकेनिज्म है कि पीछे का हिस्सा और ज़्यादा फैलता जाता है, वो दीवारों में ग्रिप बनाता है अंदर की तरफ, उतना ज़्यादा वो और स्ट्रॉन्ग और ज़्यादा टाइट पकड़ हो जाती है। इस सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जो मैं आपको बता दूं, आपको अंदर से जितना भी ड्रिल करोगे तो अंदर का चूना जो आपकी सीमेंट आपकी ईंटें वो एयर से निकाल लो। ये एक मैकेनिज्म, ये गुब्बारे भरने का एक ये पड़ा हुआ था हमारे पास मैं मैनुअल पंप छोटा सा, इससे हमने निकाल दिया। कोई और भी तरीके से आप अंदर की, कहने का मतलब है डस्ट ना बचे, अंदर सीमेंटेड पोर्शन ना बचे, वो आपको निकालना बहुत ज़रूरी है। वो निकालने से क्या होगा, अच्छी तरीके से आपका जो भी ग्रिपिंग होगी, जो भी आपका फास्टनर यूज़ करोगे वो हो जाएगा ईजिली। हैमर हमारा थोड़ा सा मिसप्लेस हो गया था इसलिए इस टूल का यूज़ कर रहे हैं हम लोग, जो भी कन्वेंशनल किचन में अवेलेबल होते हैं। ये हैमरिंग करना है बेसिकली। ये हमने फास्टनर्स को एकदम प्रेस कर दिया। अभी जो ऊपर का हेड दिख रहा है इसको मैंने बाहर निकाल लिया चारों को, और अब मैंने अपने एल शेप एंगल लगा के फिर ऊपर से मैंने उसको हेड को टाइट कर दिया है। चारों फास्टनर्स को मैं टाइट करूँगा मैनुअली सबसे पहले, फिर मैं प्लायर से या फिर कोई भी मेरे पास की अवेलेबल है, मेरे पास पेन अवेलेबल है, उसी हिसाब से मैं इसको टाइट कर दूंगा। अब आप देखिए दोनों तरफ के एंगल को मैंने टाइट करना शुरू कर दिया है। ऊपर का कार्डबोर्ड जस्ट मैंने ऐसे ही सेट करके देखा है, लास्ट में करेंगे कार्डबोर्ड को, अभी मैंने कार्डबोर्ड को निकाल दिया है। देख रहे हैं आप दोनों एंगल परफेक्टली टाइट सेट हो गए हैं। अब मैं अपना वुडन कार्डबोर्ड इस पर गत्ता जो अपना मैंने काटी हुई थी शीट साइज़ के हिसाब से वो इस पर लगा रहा हूँ और उसको टाइट करूँगा अभी।
ये टाइट होने के बाद में ऑलमोस्ट मेरा मेरा रेडी हो गया है स्टैंड। यानी कि ये मान लीजिए कि ये आपने बीच बीच में लगा के इसलिए देखना पड़ता है कि दोनों एंगल के बीच में कम तो नहीं हो गया डिस्टेंस। तो इनिशियली मैंने इसको रखा था, टाइट नहीं किया था, उतार के रख दिया। मैंने सबसे पहले एंगल को टाइट किया और अब मैं जो है अपने वुडन जो ये कार्डबोर्ड मैंने काटा हुआ है लकड़ी का टुकड़ा, इसको मैं प्लाई को टाइट कर रहा हूँ। ये मेरा स्टैंड अभी रेडी हो गया है। अब माइक्रोवेव को मैं इसमें रख के देख सकता हूँ। इसको मैंने हाथ से भी खींच के देखा, कोई लोड नहीं ले रहा है किसी तरह का, बहुत मजबूताई से दीवार में फिट हो गया है। बहुत इजी टू इंस्टॉल था मेरे लिए, बहुत ज़्यादा नहीं, पंद्रह से बीस मिनट का पूरा प्रोसेस रहा मेरा ये सारा करने का, आराम से हमने कर लिया। दो सौ रुपये एंगल का खर्चा आया और मुश्किल से पचास चालीस रुपये के फास्टनर का खर्चा आया। लकड़ी का टुकड़ा पुराना स्क्रैप में पड़ा था, वहाँ से मेरा स्टैंड रेडी हो गया।
I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.